Welcome students, आज हम राजनीतिक भूगोल विषय पर अध्ययन करेंगे और सबसे पहले हम इसकी परिभाषा और इसके अर्थ को समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले राजनीतिक भूगोल का अर्थ हम जानते हैं। पिछली कक्षाओं में हमने पढ़ लिया कि भूगोल क्या है, उसकी परिभाषा, उसका विषय क्षेत्र, और हम सभी जानते हैं कि भूगोल की दो मुख्य इकाइयाँ हैं, दो मुख्य शाखाएँ हैं, जिसमें से पहली है भौतिक भूगोल और दूसरी है मानव भूगोल। और भूगोल की इन्हीं दो इकाइयों में से यह मानव भूगोल की प्रमुख इकाई है। राजनीतिक भूगोल वास्तव में मानव की राजनीतिक क्रियाकलापों की क्षेत्रीय व्याख्या है। साथ ही साथ यह राजनीतिक घटनाओं का भी अध्ययन करती है। राजनीतिक घटनाएँ क्या होती हैं? एक्चुअली राजनीतिक घटनाएँ वे हैं जो व्यक्ति विशेष तथा समूह विशेष द्वारा लिए गए निर्णय का परिणाम है तथा विभिन्न भौतिक, आर्थिक, राजनीतिक, ऐतिहासिक तथा अन्य कई प्रकार के भौगोलिक कारकों से प्रभावित होती हैं। अब हम जानते हैं राजनीतिक भूगोल की परिभाषाओं के बारे में। राजनीतिक भूगोल के संबंध में प्राचीन काल से ही विद्वान अपने विचार प्रस्तुत करते रहे हैं। कांट ने 1756 में व्यक्त किया कि राजनीतिक भूगोल राजनीतिक इकाइयों के संबंध एवं उनकी प्राकृतिक पृष्ठभूमि का अध्ययन करता है। इसके पश्चात अनेक जर्मन, अमेरिकन, ब्रिटिश एवं अन्य देशों के अनेक भूगोलवेत्ताओं ने राजनीतिक भूगोल को परिभाषित करने का प्रयास किया और आज हम राजनीतिक भूगोल की इन्हीं परिभाषाओं पर डिस्कस करेंगे। तो राजनीतिक भूगोल की जो परिभाषाएँ हैं उनमें सबसे पहले हम बात करते हैं एच एच स्प्राउट द्वारा दी गई परिभाषा पर, जो उन्होंने 1931 में दी। उन्होंने राजनीतिक भूगोल को राजनीतिक शास्त्र के एक क्षेत्र के रूप में माना, क्योंकि राजनीति शास्त्र की स्थापना प्रादेशिक भूगोल की आधारशिला पर हुई है। इसके पश्चात डी विटलसी ने राजनीतिक भूगोल की परिभाषा दी और उन्होंने यह परिभाषा उन्नीस में दी और उनके शब्दों में राजनीतिक भूगोल का सार तत्व राजनीतिक क्षेत्र है तथा किसी क्षेत्र का राजनीतिक महत्व उसकी जलवायु, भू आकृति एवं प्राकृतिक संसाधनों से सुस्पष्ट रूप से संबंधित है। इसके पश्चात फाल्कनबर्ग तथा स्ट्रोट्ज ने उन्नीस में राजनीतिक भूगोल की परिभाषा पर प्रकाश डाला और उन्होंने बताया कि राजनीतिक भूगोल राजनीतिक इकाइयों का भूगोल है तथा साथ ही यह राष्ट्रों के मध्य अंतर संबंधों की भौगोलिक व्याख्या प्रस्तुत करता है।
इसके पश्चात गॉबलेट ने 1955 में राजनीतिक भूगोल की परिभाषा कुछ इस प्रकार दी। राजनीतिक भूगोल मानव भूगोल का वह भाग है जिसमें उन राजनीतिक घटनाओं का अध्ययन किया जाता है जिसका क्षेत्रीय संबंध हो, वैसे ही जैसे जीव विज्ञान जीवों का अध्ययन है। ए ई मूडी ने उन्नीस सौ सत्तावन में राजनीतिक भूगोल को परिभाषित किया और उनके शब्दों में राजनीतिक भूगोल जो है वो समुदाय तथा भौतिक वातावरण के मध्य संबंधों का विश्लेषण है। इसके पश्चात अमेरिकी विद्वान हॉटशॉन ने उन्नीस सौ चौपन में जो परिभाषा दी थी उसमें 1960 में उन्होंने कुछ परिवर्तन किया, कुछ संशोधन किया और अब उन्होंने राजनीतिक भूगोल की परिभाषा कुछ इस प्रकार दी। उनके अनुसार मानव ग्रह के रूप में पृथ्वी के विभिन्न लक्षणों की भिन्नता तथा स्थानानुसार राजनीतिक घटनाओं की भिन्नता के मध्य अंतर संबंधों का अध्ययन ही राजनीतिक भूगोल है। इन राजनीतिक घटनाओं में वे लक्षण सम्मिलित हैं जो राजनीतिक शक्ति तथा इसे जन्म देने वाले विचारों के परिणाम स्वरूप हैं। इसी क्रम में जे जी पाउंड्स ने उन्नीस में राजनीतिक भूगोल की परिभाषा दी और उनके अनुसार राजनीतिक भूगोल राजनीतिक दृष्टि से संगठित क्षेत्रों, उनके संसाधनों, प्रसार एवं उनके द्वारा संग्रहित विशिष्ट भौगोलिक स्वरूप से संबंधित पक्षों का अध्ययन है। विशेष रूप से यह इन सभी क्षेत्रों में सर्वाधिक महत्व के क्षेत्र अर्थात राज्य का अध्ययन है। राजनीतिक भूगोल की परिभाषाओं में सबसे अधिक महत्वपूर्ण एक और परिभाषा है जो एल एम अलेक्जेंडर द्वारा उन्नीस में दी गई और उनके शब्दों में राजनीतिक भूगोल धरातलीय लक्षणों के रूप में राजनीतिक प्रदेशों का अध्ययन है। इसके अंतर्गत राजनीतिक उद्देश्यों की पूर्ति हेतु मानव द्वारा विभिन्न प्रकार से क्षेत्र के संबंध का तथा संगठन का अध्ययन किया जाता है। तो इस प्रकार विभिन्न भूगोलवेत्ताओं द्वारा राजनीतिक भूगोल की परिभाषाएँ अपने अपने शब्दों में दी गई। तो आज हमने इस क्लास में जाना कि राजनीतिक भूगोल क्या है, इसका अर्थ क्या है और इसके संबंध में विभिन्न विद्वानों द्वारा कौन-कौन सी परिभाषाएँ दी गई हैं। धन्यवाद।